आप सभी जानते हैं कि भारती राजनीत के चिर युवा और चिर व्याकुल नेता के पीछे उन्मत चिर विग्न संतोशी पार्टी किसी भी अच्छे से अच्छे अनुष्ठान में विग्न उत्पन करके कैसे संतोश प्राप्त किया जा सकता है उस प्रवित्त की परचायक कॉ अवसर के साथ खड़े न होकर उसका बहिशकार करते हैं अभी हाल में आपने देखा चंद महिने पहले की बात है पिछले वर्ष की नई संसत भवन के उधगाटन का बहिशकार किया नई संसत भवन डेड़ सो वर्षों तक चलेगी इसका भारती जनता पार्टी अत्वा प् भारत के कर संदचना में टैक्स स्ट्रक्चर में एतिहासिक पैरडाइम शिफ्ट हुआ उसका बहिशकार किया जी ट्वेंटी अभी अभी हुआ पहली बार ऐसा हुआ कि 20 राष्टा ध्यक्ष और दुनिया के सबसे शक्तिशाली 20 देशों के राष्टा ध्यक्ष भारत में जाए क्योंकि मैं पुना विरंबरता से कह दूं कि नॉन एलाइन समित भी हुआ था पर नॉन एलाइन समित उसमें वर्ल्ड का पावर सेंटर नहीं माना जाता था जी ट्वेंटी इस कंसीड़ेट इस पावर सेंटर उसमें महामहीम राष्टपत की द्वारा दिये गया भो तो ये एक संयोग की बात थी देखिए एक अनुसूचित जाट से थी एक अनुसूचित जन जाट से थी इसके बहुद आपने वहिशकार किया और अभी बाशन का वहिशकार करके आपको मिलना क्या था ये भी बहुत इसपश्ट था याद करिए कारगिल विजय दिवस 2004 के बाद 2009 तक नहीं होता था क्यों कॉंग्रेस ने वहिशकार किया था कारगिल विजय दिवस का भारती जंता पार्टी के प्रकर पित्रोत के बाद आदे अदूरे मन से रस्मद आएगी के लिए 2009 के बाद शुरू किया और अब हम उसको गर्व के साथ बनाते हैं जब मई 1998 में पोकरण विसफोर्ट हुआ अटल विहारी बाचपेई जी की सरकार के नितुर्त में कॉंग्रेस ने दस दिन तक बयान ही नहीं दिया और फिर उसके बाद भी नकारत प्रकार की प्रक्रियाएं जबकि भारत ने पहली बारे कहा था कि we have declared now we have become the nuclear state कितना बड़ा एतियासिक परिवर्तन था परंतु उसके भी विरोध में खड़े हो गए और तो और पूर्वर आश्ट्रपति प्रणों मुखर जी जी जो आप ही की पार्टी के थे उनके भारत रत्न समारों का भहिशकार कर दिया इसी भहिशकार भहिशकार के चलते हुए जनता भी कमशा उनको सत्त से भहिशक्रत करती चली जा रही है परंतु उनकी बुद्ध परिशक्रत होने का नाम नहीं ले रही है आज जब आयोध्या में श्री राम लला विराजवान की प्राण पृतिष्ठा होने जा रही है और उस समय एक बार पुनह कॉंग्रेस ने अपनी उसी प्रवत्ति के न गुलामी हम कहते हैं 800 साल की गुलामी तो ये 500 साल के संघर्ष के बाद भारत का वहस्वाभिमान उभर कर सामने आने जा रहा है जिसके की लिए सरदार पटेल ने कहा था सोमनात मंदिर की प्राण पृतिष्ठा की समय कि जब जब भारत स्वतंत्र हो था तो सोमनात की अट् पश्ट करना चाहता हूँ कॉंग्रेस अपनी प्रवित्ति की अनुरूप है मैं आप लोग के सुलब संघ्यान के लिए कोट करना चाहता हूँ कि जब सोमनात मंदिर की प्राण पृतिष्ठा हो रही थी तो जबहालाल नहरू जी ने 24 अपरेल 1951 को जाम साहद दिग्विज जो कि उस समय सौराष्ट के प्रमुक थे यानि लाइक टेक्निकली दे चीफ मिनिस्टर और उन्होंने जब इन्वाइट किया तो नहरू जी ने क्या लिखा था मैं बताना चाहता हूँ इसलिए कि कॉंग्रेस उसी परमपरा में चली आ रही है उन्होंने लिखा कि इस कठि जानवाद से बहुत परेशान हूँ मेरे लिए बहुत कष्ट कारक है कि मेरे राष्ट्रपती और मेरे कुछ मंतरी और राजप्रमुक के नाते आप सोमनाथ के इस समारों से जुड़े हुए हैं और मुझे लगता है कि मेरे देश की प्रक्रतिके यानुरूप नहीं है और 24 अपरेल 1951 सोर्स है सेलेक्टेट बल्स अफ जवाल अनहरू सिरीज 2 वॉल्यूम 16 पार्ट 1 बस वही तो परंपरा थी उसके बाद इंद्रा जी के जमाने में गोरकशक संतों पे गोलियां चली इंद्रा जी के जमाने में 1976 में जब रूटीन खुदाई में राम मंदिर के ख जमाने में पता नहीं क्या क्या हुआ वह आपको पता है और सुनिया जी के जमाने में आते आते राम काल्पनिक होने का हलफ नामा तक हो गया यानि यह बहुत साफ है कि यह प्रवत्ती जो आज कॉंग्रेस ने दिखाई है एक मौका था कि आज आप अपने को बदल कर दिख करना चाहता हूं यह नहरू की कॉंग्रेस है यह गांधी की कॉंग्रेस नहीं है क्योंकि महात्मा गांधी का तो राजनेतिक दर्शन था राम राज्य महात्मा गांधी का नित्यका भजन था रगुपति राघव राजा राम महात्मा गांधी की समाधी पे लिखा हुआ है हे राम और आज उस राम राज्जी की प्राण प्रतिष्ठा का प्रारंब हो रहा है श्री गणेश हो रहा है और आप उसके साथ नहीं खड़े हैं इसका मतलब बहुत साफ है कि ये गांधी की कॉंग्रेस और नहरू की कॉंग्रेस का अंतर भी अब बिलकुल साफ हो गया है और आज इस अवसर को जो इन्होंने अपने हाथ से गवाया है ये कॉंग्रेस के अंदर का भारती ये संस्कृती हिंदू धर्म और हिंदुत के पृति जो विरोध है उसको दर्शाता है अब बताइए इससे अदा क्या होगा कि शीराम जन्भूमी केस में जो बाबरी मस्जित पक्ष के पक्षकार इकबाल अंसारी थे उनको इन्वाइट किया गया है ये हिंदु धर्म की महान उदारता के परंपरा के अनुरूप है गोली चलाने वालों को भी इन्वाइट किया बताइए वो आने को तैयार हैं जो मुख्य पक्षकार थे मगर चंद कटरपन्थी वोटों की तिजारत की गला काच पृतिस परधा में कॉंग्रेस और कॉंग्रेस गोत्र के सारे दल कॉंग्रेस की परंपरा के सारे दल आज हाहाकार मचाने को तयार है तो आपने गिंदी में कहवत सुनी होगी न कि मुद्दई सुस्त गवाचुस्त यहां तो मुद्दई साथ में आके खड़ा हो गया है मगर इसके बावजूद इन लोग के मन में अभी भी वह लोभ दिखाई पड़ा है तो मैं कह सकता हूँ कि एक कहवत होती है कि राम नाम कड़वा लगे और प्यारा लागे दाम तो दुविधा में दोनों गए नमाया मिली नराम मैं सपष्ट कर देना चाहता हूँ इस प्राण प्रतिष्ठा का बहिश्कार करके कॉंगरेस पाटी और कॉंगरेस की परंपरा कॉंगरेस गोत्र के जितने दल हैं उन्होंने इस पश्ट कर दिया है कि वो राजनैत्रिक दृष्टी से निश्पान तो होते ही जा रहे थे अब उनकी प्रतिष्ठा भी समाप्त हो गई श्री नरेंद्र मोदी जी के प्रतिय आपके मन में जो भी इर्शा है, द्वेश है इन्फिरियाटी कॉंप्लेक्स है उसको लेकर आप भारत के विरोध तक चले जाते थे आज भगवान के विरोध तक चले गए इसलिए मैं ये भी स्पष्ट करना चाहता हूँ कि एक बार श्रीराम जन्भूमी ट्रस्ट ने जब इन्वाइट किया था तो उन्हें सद्बुध्याई होती तो शायद वो अपने पूर्व कर्मों का परिशकार करने के लिए आ जाते वैसे कॉंग्रेस पार्टी कंदरी कई नेता इसका विरोध कर रहे है क्योंकि शायद उनके मन में ये भी हो उज़े पुराना भजन है ना मैली चाधर ओड के तेरे द्वार पे कैसे आऊ क्योंकि इतने पाप किये हुए है उन्होंने परन्तो आज उस पाप के परिमारजन का वसर था वो भी आपने छोड़ दिया है तो इसके लिए मैं रामचरीद मानस की एक चौपाई कहता हूँ कि आकाश से जल मतब जो बादल है अम्रत तुलि जल क्योंना बरसा दे बेंत का जो वरक्ष होता ना उस पर फूल नहीं उकते कभी बेंत पर फलो फूल नहीं आते बैंबू जिसको कहते हैं उसी प्रकार विरंच अर्थात ब्रम्हा जी के जैसा भी आपको योग्य गुरु मिल जाए फिर भी जो मूर्ख लोग होते हैं उसे शब्दशा ना कहा जाए मूर्ख लोग होते हैं उनके हरदे में चेतना नहीं उत्पन होती तो कहा गया है जदपि सुधा बरसही जलद फूल भी फलही न बेद जो गुरु मिल भी विरंच चिसम मूरख हरदे न चेत इस कहरण से उनके हरदे में यह चेतना नहीं आ पा रही है पर अंतो मैं पुना इस पष्ट करना चाहता हूँ कि हर एतिहासिक अवसर का विरोध करते करते कॉंग्रेस ने आज भारत भारतियता के स्ष्टतम मूल्यों के पृतीक भगवान श्री राम के मंदिर की प्राण पृतिष्ठा का बहिशकार करके ये दर्शा दिया है कि उनके लिए राजनीती और राजनीती में भी कटरपंत की राजनीती हम किसी समुदाय की बात नहीं करें कटरपंत की राजनीती अधिक महत्वपून है और राष्ट के आदर्श और प्रेणा कम महत्वपून है इसलिए मैं यह भी कहना चाहूंगा कि भगवान राम वो आदर्श हैं जो सभी मत्संपरदायों के लोग बांगते हैं दुनिया का सबसे बड़ा बौद देश थाइलेंड का राजा टाइटिल होल करता है किंग रामा देंथ सबसे बड़ा मुस्लिम देश इंडोनेशिया में पृतिशत के हिसाब से भारत से यादा रामायन होती हैं सारे पात्र मुस्लिम होते हैं लगबक साथ पृत्यत देश जहां लोग जहां नास्तिक हैं वहां साउथ कोरिया की लेडी मानती है कि उसका वंश परमपरा भगवान राम से है पर अफसोस की बात यह है कि यहां पर जो लोग अपने को गांधी का स्वेंभूत रादिकारी कहते हैं वो इसके विरुद्ध ख मैं इस पश्ट रूप से कॉंग्रेस से कहना चाहूंगा कि आप इसके द्वारा यह साफ इस पश्ट कर दीजिए कि अब आप अपने पुराने बयान पे कायम है कि नहीं श्री पीवी नर्समाराव ने दिसंबर 1992 में कहा था नहीं वह तथा कतित मस्ज़ दुबारा यह दर्शाता है कि कॉंग्रेस के अंदर की मूल प्रवत्ति क्या है धन्यवाद